हमने देखा कि सिटी या नगर की जो जनसंख्या है वो लगभग एक लाख होती है और यहाँ पर जो सुविधाएँ हैं वो कस्बे से थोड़ी अधिक मिलती हैं। अब जब नगर या सिटी की जो जनसंख्या है वो लगभग 10 लाख तक पहुँच जाती है तो हम उसे मिलियन सिटी के नाम से जानते हैं। अब सिटी या नगर के बाद हम देखते हैं महानगर। बच्चों, आप थोड़ा ध्यान में लेकर आइए, जब हम जनसंख्या के हिसाब से नगरों का वर्गीकरण हमने देखा था तो जो प्रथम वर्ग का नगर था वहाँ पर हमने देखा कि वहाँ उसकी जो जनसंख्या है प्रथम वर्ग के नगर की वो लगभग एक लाख से अधिक होनी चाहिए। लेकिन एक लाख से कितनी अधिक होनी चाहिए? तो इसमें भी हमारे जो तीन हम अभी विभाजन देखेंगे, हम महानगर की बात करें या विराट नगर और सन नगर जो है वो लगभग एक समान होते हैं। तो ये दोनों ही जो, या हम सन नगर को भी मिला लें तो ये तीनों मिलाकर जो है वो प्रथम श्रेणी के नगर के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि इनकी जनसंख्या जो है वो एक लाख से अधिक होती है। जब किसी नगर की जनसंख्या जो है वो दस लाख से अधिक हो जाएगी तो हम उसे महानगर की संज्ञा देते हैं। और ये जो महानगर होते हैं वो प्रशासनिक दृष्टिकोण से तो विकसित होते ही हैं, या हम ये कहें कि विभिन्न प्रकार के जो प्रशासकीय कार्यालय हैं वो यहाँ पर मिलेंगे ही। साथ ही साथ जो हम यातायात की बात करें, मतलब परिवहन संबंधी सुविधाएं या वाणिज्य के क्षेत्र में, सांस्कृतिक गतिविधियों के क्षेत्र में, सभी तरह से ये नगर जो है वो विकसित होते हैं। महानगर के संबंध में एक बात आप और गौर करेंगे, जैसे हम कोई भी एक थोड़ा बड़ा ही नगर होता है तो जिन चीज़ों के लिए, जैसे हम एक विश्वविद्यालय की बात करें या किसी रेलवे कॉलोनी की बात करते हैं, तो ये जो है वो हमारे शहर के बीचों बीच स्थित नहीं किए जा सकते, क्योंकि इनके लिए बहुत एक बड़े क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है और हमारे नगर के अंदर जो आबादी वाला क्षेत्र है, घनी आबादी वाला जो क्षेत्र होता है, वहाँ पर स्थान के अभाव के कारण इस प्रकार की जो हम चाहे विश्वविद्यालय या पोर्ट सिटी की जब हम बात करते हैं या कोई बंदरगाह की जब हम बात करते हैं, तो ये सब जो हैं वो शहर के बाहर की तरफ हमें विकसित मिलते हैं, चाहे हम किसी रेलवे कॉलोनी की बात करें। तो ये हो, संपत्ति तो उस नगर की होती है, उस पर्टिकुलर नगर की संपत्ति होती है, लेकिन स्थित कहाँ होती है? उस नगर के बाहर किसी ग्रामीण कस्बे या नगरीय ग्राम के या और छोटे नगर, नगरीय जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर ये विकसित होती है।
तो जो महानगर है वो अपने आसपास के कोई जो छोटा नगर हो सकता है या नगरीय जो क्षेत्र हो सकते हैं, उन सबको ये अपने में हम ये कहें कि समाहित करके चलता है या अपने में सम्मिलित कर लेता है, क्योंकि उस क्षेत्र में महानगर की संपत्ति के रूप में हमने जो ये अभी उदाहरण दिए, चाहे हम विश्वविद्यालय, रेलवे कॉलोनी और भी ऐसी ही कई चीज़ें होती हैं जो वहाँ पर स्थित होती हैं। तो भले ही वो उस प्रशासकीय क्षेत्र के बाहर हैं, लेकिन वो उसकी संपत्ति है, इसलिए दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो ख़त्म हो जाता है, दूरियाँ जो है वो मिट जाती हैं। अब हम महानगर की बात करेंगे तो हमारा दिल्ली है, मुंबई है, चेन्नई है, बेंगलुरु हो गया, हैदराबाद, ये सब जो हैं वो हमारे देश में, भारत में महानगर के एक अच्छे उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। अब महानगर के बाद हम बात करते हैं सन्नगर की। सन्नगर या कॉनरबेशन का विकास तब होता है जब कोई नगर जो है वो अपने आसपास के कोई ग्रामीण कस्बा हो सकता है, नगरीय कस्बा हो सकता है या नगरीय क्षेत्र, छोटा नगरीय क्षेत्र, दोनों को ये अपने में समाहित कर लेता है, तो सन्नगर का विकास होता है या कॉनरबेशन का विकास होता है। और हम फिर से कहना चाहेंगे, चूँकि ये महानगर वाली श्रेणी में या विराट नगर वाली श्रेणी में आ रहा है, तो ये हर दृष्टिकोण से, चाहे वो स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं या शैक्षणिक सुविधाएं, प्रशासकीय सुविधाएं, सभी में सभी तरह से ये पूरी तरह संपन्न होता है। हमारा जो दिल्ली और कोलकाता जो है हमारे देश में सन्नगर या कॉनरबेशन के एक बहुत अच्छे उदाहरण हैं। हम देखते हैं कि जो दिल्ली है वो सिर्फ अपने क्षेत्र तक ही सीमित नहीं है, इसके अंतर्गत हमारा जो गाज़ियाबाद है या हम बात करें नोएडा की, तो ये सारे मतलब अपने आसपास के क्षेत्र या कस्बों को अपने में सम्मिलित करता हुआ चलता है, या हम कहें कि इसका विकास जो है वो दिल्ली के अंदर ही उसी में समाविष्ट होकर इनका विकास हुआ है। या हम कोलकाता की भी बात करते हैं तो कोलकाता, हावड़ा, ये सब सबसे अच्छे सन्नगर के उदाहरण जो हैं वो प्रस्तुत करते हैं। अब सन्नगर के विकास की कुछ अवस्थाएं होती हैं। कोई नगर, आ, कोई एक नगर जब वो अपने आसपास के कस्बों को आ, अपने साथ लेकर या अपने साथ विकास की तरफ लेकर बढ़ता है तो सन्नगर का विकास होगा। दूसरी अवस्था होती है जब कोई दो नगर जो हैं उनका विकास साथ-साथ होता है, है ना, तो आ, भी हम उसे सन्नगर की संज्ञा देते हैं। या फिर हम ये कह सकते हैं कि दो से कोई अधिक नगर, तीन हो नगर हो सकते हैं, चार नगर हो सकते हैं, और जब ये मिलकर आपस में विकास करते हैं या अपने आसपास के क्षेत्र को अपने अंदर समाहित कर लेते हैं तो भी हम इसे सन्नगर या कॉनर्वेशन की संज्ञा देते हैं। ये हो गई सन्नगर की बात। अब हम नेक्स्ट देखते हैं मेगालोपोलिस सिटी, या हम जिसे विराट नगर कहते हैं। विराट नगर का विकास भी बिल्कुल सन्नगर की ही तरह होता है, कॉनर्वेशन की भांति ही होता है, और ये क्षेत्र भी जो है वो पूरी तरह से सांस्कृतिक, प्रशासकीय या यातायात, वाणिज्य के क्षेत्र में बहुत अच्छी तरह विकसित होता है। और साथ ही साथ हम देखेंगे यहाँ की जो जनसंख्या है वो आपकी पचास लाख से भी अधिक जनसंख्या जो है मेगालोपोलिस सिटी या विराट नगर में निवास करती है। इसकी एक और महत्वपूर्ण विशेषता है कि जैसे सन्नगर जो है वो अपने आसपास के किन्हीं एक, दो या उससे भी अधिक क्षेत्र को, कस्बों को अपने अंदर समाविष्ट कर लेता है या सम्मिलित कर लेता है। ठीक इसी प्रकार जो मेगालोपोलिस सिटी की हम बात कर रहे हैं या विराट नगर भी जो है, इनका विकास तभी होता है जब या हम मेगालोपोलिस सिटी की संज्ञा उन्हें तभी दे रहे हैं जब ये अपने आसपास के दो या अधिक नगरों को अपने में समाविष्ट कर लेता है, सम्मिलित कर लेता है। तो ये हमने देखे नगरों की आकारिकी की हम बात करें या जनसंख्या या वहाँ पर जो उद्यम पाए जाते हैं, इनके आधार पर नगरीय कस्बों के प्रकार। बच्चों, आप सभी को पता होगा कि आ, कोई भी दो नगर जो हैं वो बिल्कुल समान नहीं होते, या हम ये भी कह सकते हैं कि जब हम किसी एक विशेष नगर की बात करते हैं तो उस विशेष नगर में हम उसके कार्य के आधार पर उसका विशेषीकरण कर रहे हैं कि हम उसे कह दे रहे हैं कि ये शैक्षणिक नगर है, पर्यटन नगर है, या हम बोल सकते हैं उसे कि धार्मिक नगर है। लेकिन ऐसा नहीं होता कि जो उसका विशेषीकरण है या जिस क्षेत्र में उसे विशेषीकरण प्राप्त है सिर्फ वही कार्य जो है वो उस नगर में किए जाते होंगे। उसके अलावा भी बहुत से कार्य जो हैं वो उस नगर के अंदर हमको मिलेंगे। चाहे वो आ, हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे हम वाराणसी वाराणसी की बात कर रहे हैं तो ये एक धार्मिक नगर तो है ही, साथ ही शिक्षा का भी एक प्रमुख केंद्र है। यहाँ पर यातायात या परिवहन की सुविधाएं भी हमें मिलेंगी, चिकित्सा संबंधी सुविधाएं भी हमें मिलेंगी। तो जो उसका विशेषीकरण है वो एक धार्मिक नगर के रूप में है, लेकिन इसके अलावा भी वहाँ पर हमें और बहुत से कार्य जो हैं उस नगर में मिलेंगे। जैसे हम बात कर लें कि चंडीगढ़ है, तो चंडीगढ़ एक प्रशासकीय नगर है, लेकिन ऐसा नहीं कि हमें वहाँ पर सिर्फ प्रशासकीय कार्यालय ही देखने को मिलेंगे। वो यातायात के दृष्टि से भी जो है बहुत विकसित होगा।
हम बात करें कि परिवहन सुविधाओं के दृष्टिकोण से भी वो बहुत अच्छी तरह से विकसित होगा। हम इसी तरह एक और उदाहरण ले लेते हैं, जैसे अहमदाबाद की हम बात करते हैं तो अहमदाबाद जो है वो हमारा सूती वस्त्र उद्योग का जो है प्रमुख केंद्र है, तो हम इसे एक औद्योगिक नगर कह सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही साथ ये वाणिज्य के रूप में भी बहुत अच्छी तरह से विकसित है और चूँकि यहाँ पर वाणिज्य का विकास हुआ है तो जिस क्षेत्र में भी वाणिज्य का विकास होगा वो परिवहन के क्षेत्र में भी बहुत अच्छी तरह सुविकसित होगा। तो हमने देखा कि कोई भी एक नगर जहाँ पर आ, उसे विशेषीकरण प्राप्त है या कोई विशेष कार्य जो है वहाँ पर किया जा रहा है तो उसके आधार पर हम उसका नामकरण तो कर देते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त भी उस नगर में हमें आ, ये कह सकते हैं हम कि गतिशीलता बहुत अधिक देखने को मिलती है, या हम ये कहें कि और अनेक कार्य भी वहाँ पर किए जाते हैं या हर तरह की सुविधाएँ उस पर्टिकुलर नगर में हमें देखने को मिलेंगी। तो अब हम बात करते हैं नगरों के प्रकार्यात्मक वर्गीकरण या उसके फंक्शनल क्लासिफिकेशन के विषय में। तो इस दृष्टि से यदि हम देखें कि नगरों का कार्यात्मक वर्गीकरण जब हम कर रहे हैं तो हमें कौन-कौन से नगर जो हैं जहां पर कोई विशेष कार्य किया जा रहा है ये नज़र आते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा है प्रशासकीय नगर। प्रशासकीय नगर जो है जैसे नाम से ही स्पष्ट है कि जो नगर प्रशासन के दृष्टिकोण से, या हम ये कहें कि जहाँ पर भी कोई शासकीय सरकारी ऑफिसेस या कार्यालय जो हैं वो मिलते हैं या उनकी विशेषता या प्रमुखता होती है, उसे हम प्रशासकीय नगर के नाम से जानते हैं। और जब प्रशासकीय नगर कह रहे हैं तो लगभग सभी राज्य की जो राजधानियां हैं वो प्रशासकीय नगर के अंतर्गत आएंगी। लेकिन प्रमुख रूप से यदि हम बात करें तो हमारा चंडीगढ़ हो गया, गांधीनगर हो गया, सिंदरी और ईटानगर, ये ऐसे नगर जो हैं ये प्रशासकीय नगर के बहुत अच्छे उदाहरण हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं हमारा औद्योगिक नगर हो गया। बच्चों, कोई भी औद्योगिक नगर या हम ये कहें कि कोई नगर औद्योगिक नगर के रूप में तभी विकसित होगा जहाँ पर उद्योग की स्थापना से संबंधित जो आवश्यक दशाएं हैं वहाँ पर उपलब्ध होंगी। और उद्योग की स्थापना के लिए आवश्यक दशाएं कौन-कौन सी हैं? तो वहाँ पर कच्चे माल की प्राप्ति होनी चाहिए, जल की उपलब्धता होनी चाहिए, ऊर्जा की प्राप्ति हो, परिवहन के साधन जो हैं वो बहुत अच्छी तरह से विकसित होने चाहिए, या हम ये कहें कि वहाँ पर जो है बाजार या श्रम की उपलब्धता भी अच्छी मात्रा में होनी चाहिए, तभी कोई नगर जो है वो एक औद्योगिक नगर के रूप में विकसित होगा।
तो इस दृष्टिकोण से तो हम देखेंगे कि आ, हमारे भारत देश में बहुत से औद्योगिक नगर हैं और जब हम आ, स्वतंत्रता के बाद की बात आ, करते हैं या उस समय की बात करते हैं, जैसे ही हमें स्वतंत्रता प्राप्ति हुई और हम निरंतर अपने विकास की ओर अग्रसर होते गए, जिसमें हमारा नगरीकरण है, औद्योगिकरण है, इसमें हमने प्रमुख रूप से गति प्राप्त की और विकास की विभिन्न अवस्थाओं को पार किया। तो हम देखते हैं कि स्वतंत्रता के बाद प्रमुख रूप से जो है हमारा जमशेदपुर है, या हम बात कर लें राउरकेला की, या हम अपने भिलाई की बात कर लें, तो ये जो प्रमुख रूप से हमारे औद्योगिक नगर के रूप में विकसित हुए हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं परिवहन नगर। परिवहन नगर को भी हम दो क्षेत्र में विभाजित कर सकते हैं। एक क्षेत्र उसका होता है जब कोई समुद्री मार्ग से, है ना, समुद्री मार्ग से आंतरिक क्षेत्र में प्रवेश करता है, तो जो समुद्री मार्ग से माल लाए गए हैं या वस्तुएं या पदार्थ का परिवहन किया गया है, तो समुद्री मार्ग से जुड़ा हुआ उसका आंतरिक परिवहन का मार्ग होना चाहिए। जैसे इसमें जितने भी हमारे जो बंदरगाह नगर हैं वो प्रमुख रूप से परिवहन नगर के अंतर्गत आते हैं। फिर हम चाहे विशाखापट्टनम की बात कर लें या हम मुंबई की बात कर लें, चेन्नई की बात कर लें या कांडला की बात कर लें, ये सभी जो हैं ये हमारे परिवहन नगर के रूप में जाने जाते हैं। और इसका एक दूसरा जो भाग होता है कि यहाँ पर आंतरिक परिवहन की जो सुविधाएं हैं वो अच्छी मात्रा में उपलब्ध होनी चाहिए। जैसे वहाँ पर सड़क मार्ग जो है विकसित अवस्था में हो, रेल मार्ग भी, या हम वायु यातायात की बात करें तो प्रमुख रूप से सभी प्रकार के जो यातायात के साधन हैं, परिवहन के जो साधन होते हैं, वहाँ पर वो विकसित अवस्था में होने चाहिए। तो इसमें हम बात करेंगे भारत में प्रमुख परिवहन नगर के रूप में हम देखते हैं हमारा आगरा हो गया, धुलिया हो गया, मुगल सराय है, इटारसी है या कटनी की हम बात करें तो ये प्रमुख परिवहन नगर के उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। अब हम नेक्स्ट देखते हैं व्यापारिक नगर या ट्रांसपोर्ट सिटी, ट्रांसपोर्ट सेंटर हम कह सकते हैं इसे। आ, व्यापार में जिन नगरों को विशेषता प्रदान होती है या विशिष्टीकरण जिनका होता है उसे हम व्यापारिक नगर के नाम से जानते हैं। अगर इस दृष्टिकोण से हम देखें तो हमारे भारत में बहुत से ऐसे नगर हैं जो जिनकी जो अर्थव्यवस्था है वो व्यापार पर आधारित होती है।
लेकिन इसमें भी हम देखें तो हमारे भारत में बहुत से छोटे और बड़े नगर हैं। तो जो छोटे नगर होते हैं वो आ, उनका जो व्यापार है या उनकी जो अर्थव्यवस्था है वो प्रमुख रूप से कृषि आधारित होती है या कृषि उपज से संबंधित मंडियों पर आधारित होती है। लेकिन जब हम बड़े नगरों की बात करेंगे तो वहाँ पर हमें आ, बहुत अलग-अलग प्रकार के जो व्यापार हैं वो देखने को मिलते हैं। फिर वो चाहे उत्पादन से संबंधित हो, वाणिज्य से संबंधित हो, परिवहन की हम बात करें तो ये सभी दृष्टिकोण से जो है वो नगर विकसित होते हैं। या हम ये कहें कि वहाँ पर वस्तुओं या सेवाओं की जो है प्रमुखता देखने को मिलती है। अधिकतर लोग तृतीयक और चतुर्थक व्यवसाय में लगे हुए होंगे, तो उसे हम व्यापारिक नगर की संज्ञा देते हैं। हम अपने भारत में देखेंगे तो भारत में मुंबई जो है वो सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र है और इसी कारण से हम उस मुंबई को अपने भारत के व्यापारिक राजधानी के नाम से भी जानते हैं। और मुंबई के अलावा भी दिल्ली है, कोलकाता है, ये सब जो है ये हमारे प्रमुख व्यापारिक नगर हैं। यदि हम दक्षिण में चले जाएं तो हमारा बेंगलुरु हो गया, हैदराबाद हो गया, ये सब जो नगर हैं वो प्रमुख व्यापारिक नगर हैं या व्यापारिक केंद्र के नाम से हम इन्हें जानते हैं। फिर अब बात होती है नेक्स्ट खनन नगर, जो माइनिंग सेंटर्स होते हैं। तो आ, हम ये देखेंगे कि विश्व में ही नहीं, हमारे भारत में भी बहुत से ऐसे नगर हैं जिनका विकास जो है वहाँ पर उपलब्ध खनिजों के आधार पर हुआ है। फिर वो खनिज चाहे कोयला हो, लोहा हो, तेल हो, पेट्रोलियम हो, मतलब किसी भी प्रकार के संसाधन हो सकते हैं। खनिजों के आधार पर जिन नगरों का विकास होता है उसे हम खनन नगर के नाम से जानते हैं, क्योंकि जहाँ पर खनिज की उपलब्धता होती है तो खनिज को उसे परिशोधित करने के शोधन कारखाने भी वहाँ पर स्थापित होते हैं। फिर उन खनिजों को जहाँ पर जिन क्षेत्रों में कारखाने या उद्योग जो स्थापित हैं वहाँ से उन्हें कच्चा माल उपलब्ध कराया जाता है। तो उनका विकास जो है वो निरंतर होता रहता है, चाहे वो परिवहन के क्षेत्र में हो या वाणिज्य के क्षेत्र में। तो ये जो नगर हैं वो खनन नगर के रूप में, क्योंकि मुख्य रूप से यहाँ पर खनिजों की उपलब्धता होती है, इसलिए हम इन्हें खनन नगर के नाम से जानते हैं। और हम भारत में इसके उदाहरण देखें तो हमारा रानीगंज, झरिया, पूरा छोटा नागपुर का जो क्षेत्र है, है ना, जिसमें प्रमुख रूप से हम रानीगंज और झरिया की बात करें जो कोयला क्षेत्र हैं। हम असम में डिगबोई की बात कर लें या फिर अंकलेश्वर की बात कर लें तो ये तेल के लिए प्रसिद्ध है। और जब हम राजस्थान में चले जाते हैं तो हमारा राजस्थान का जो खेतड़ी है वो तांबे के लिए प्रमुख रूप से प्रसिद्ध है। ये तो प्रमुख उदाहरण हो गए, ऐसे ही और भी बहुत से क्षेत्र हैं जो खनिजों के लिए प्रसिद्ध हैं।
इसके बाद हम बात करते हैं छावनी नगर। इन छावनी नगर को हम गैरिसन या कैंट के नाम से भी जानते हैं। हम ब्रिटिश शासनकाल की जब बात करेंगे तो उसी समय से देखते हैं कि जो अंग्रेज़ थे उन्होंने हमारे भारत में सुरक्षा के दृष्टिकोण से बहुत सी छावनियों का निर्माण किया था और ये ऐसे क्षेत्र थे जहाँ पर सैन्य गतिविधियाँ, सैनिक गतिविधियाँ जो हैं वो अधिक होती थीं, चाहे उन्हें प्रशिक्षण का कार्य देना हो या वहाँ उन्हें बहुत जो अलग-अलग तरह की सुविधाएँ हैं वो उपलब्ध कराना हो, ये सभी तरह के जो कार्य हैं मतलब प्रमुख रूप से उन क्षेत्रों या नगरों में हम देखेंगे सैन्य गतिविधियाँ ही होती थीं। तो इन्हें छावनी नगर के नाम से ये जो क्षेत्र हैं वो प्रसिद्ध हुए। चाहे हम बात कर लें जालंधर छावनी या हम जिसे जालंधर कैंट के नाम से जानते हैं, या हम महू के बारे में बात कर लें या अम्बाला कैंट या अम्बाला छावनी की बात कर लें, तो ये प्रमुख रूप से जो है वो छावनी नगर, गैरिसन या कैंट के नाम से प्रसिद्ध हैं। पहले तो इनका विकास सैन्य गतिविधियों या सुरक्षा के दृष्टिकोण से ही हुआ था, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया तो ये बहुकार्यात्मक नगरों के रूप में विकसित हो गए। मतलब सैन्य गतिविधियों के अलावा भी यहाँ पर अलग-अलग तरह से कार्य, चाहे वो उत्पादन हो, सेवाओं से संबंधित हो, ये कार्य होने लगे और ये बहुकार्यात्मक नगरों के रूप में विकसित होते चले गए। फिर अगला हम देखते हैं शैक्षिक नगर। शैक्षिक नगर ऐसे नगर होते हैं जिन्हें शिक्षा के दृष्टिकोण से विशेष रूप से प्रसिद्धि प्राप्त होती है या जो शिक्षा के दृष्टिकोण से विश्वविख्यात होते हैं। हम अपने देश में भी बात करें तो आप देखते होंगे कि हम जैसे ही जो आपका ट्वेल्थ हमने पास आउट कर लिया और हमें आगे की मेडिकल की या इंजीनियरिंग की पढ़ाई करनी है तो हम यहाँ से थोड़ा बाहर जाना चाहते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि इस स्थान से जो हम जिस स्थान की ओर जा रहे हैं वहाँ पर उच्च स्तर की या अच्छी पढ़ाई की सुविधा वहाँ पर हमें मिलेगी। तो आप चले जाते हैं कोटा, आपको पीएससी यूपीएससी की तैयारी करनी है, आप चले जाते हैं दिल्ली कोचिंग करने। तो कुछ ऐसे क्षेत्र जो शिक्षा के दृष्टिकोण से जिन्हें प्रसिद्धि मिलती है उन्हें हम शैक्षिक नगर के नाम से वो प्रसिद्ध होते हैं। फिर हम बात कर लें चाहे वो कोटा हो, पिलानी हो, अलीगढ़ हो या वाराणसी हो, ये कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जो शैक्षिक नगर के नाम से प्रसिद्ध हैं।
फिर हम बात करते हैं धार्मिक और सांस्कृतिक नगर। हमारा भारत देश जो है उसकी सभ्यता प्रारंभिक समय से ही रही है कि वो अपने धर्म, शिक्षा और आध्यात्मिक आध्यात्मिकता के लिए विश्वविख्यात है, विश्व स्तर पर उसे प्रसिद्धि मिली है। और हम प्राचीन समय से ही देखेंगे कि बहुत से ऐसे नगर हैं जो आपके मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे के आसपास ही जो बस्तियाँ हैं वो प्रारंभ में विकसित होती गईं और विकास करते करते वो नगर की अवस्था तक पहुँच गए। तो ऐसे नगर जो धार्मिक दृष्टिकोण से या किसी भी प्रकार से सांस्कृतिक कारणों से विकसित होते हैं, उन्हें हम धार्मिक नगर की संज्ञा देते हैं और ये नगर तीर्थ स्थान के रूप में भी वर्तमान में अब प्रसिद्ध हैं। इसमें हम देख लेते हैं, हमारा अजमेर हो गया, अमृतसर की हम बात कर लें, हरिद्वार की, बद्रीनाथ है, केदारनाथ है, मथुरा है, वृंदावन है, काशी है, वाराणसी है, ये सब ऐसे नगर हैं जो धार्मिक नगर के नाम से प्रसिद्ध हैं। फिर नेक्स्ट हम आता, हमारा आता है पर्यटन केंद्र। या हम इसे टूरिस्ट सेंटर्स या टूरिस्ट प्लेसेस भी कह सकते हैं। और पर्यटन केंद्रों का विकास भी अंग्रेज़ों के शासनकाल से ही अधिकतर जो है विकास वो उनका हो चुका था, क्योंकि हमने तब भी चर्चा की थी कि अंग्रेज़ जो है वो एक ठंडे प्रदेश से आए थे और हमारे देश की जो जलवायु है वो गर्म है। तो उन्हें एक, उन्होंने जो ऊँचे पहाड़ी क्षेत्र हैं वहाँ पर या जो समुद्र तटीय क्षेत्र होते हैं वहाँ पर उन्होंने कुछ पर्यटन केंद्रों या पर्यटन नगरों की स्थापना की और उसका विकास किया। तो इसमें हमारे प्रमुख रूप से यदि हम पर्वतीय क्षेत्र में चले जाएं तो मसूरी है, नैनीताल है, हम गंगटोक की बात कर लेते हैं, दार्जिलिंग हो गया, ये कुछ प्रमुख हिल स्टेशंस हैं, पर्वतीय क्षेत्र या ठंडे क्षेत्र के रूप में प्रसिद्धि मिली है इन्हें। और जब हम समुद्र तटीय क्षेत्र की बात करें तो जब हम समुद्र तट में जाते हैं तो हम देखते हैं कि लंबी लंबी बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची जो है वो समुद्री लहरें हमें बहुत आकर्षित करती हैं और साथ ही यहाँ की जो जलवायु है वो सम जलवायु होती है, हमें सुकून प्रदान करती है। ना वहाँ हमें बहुत गर्मी का एहसास होगा और ना ही हमें बहुत अधिक ठंड का एहसास होगा। तो फिर हम बात कर लें, मुंबई हो गया, गोवा हो गया, विशाखापट्टनम, चेन्नई या केरला का जो समुद्री तट है या समुद्र तटीय जो क्षेत्र हैं वहाँ पर जो स्थित नगर हैं वो प्रमुख रूप से पर्यटन केंद्रों के रूप में विकसित हुए हैं।
बच्चों, कई बार बोर्ड परीक्षा में ये पूछ लिया जाता है कि पर्यटन केंद्र जो हैं उनके विकसित होने के लिए उनके विकास की कौन सी आवश्यक दशाएँ होनी चाहिए। दो नंबर का क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आपका उत्तर होना चाहिए कोई भी नगर या जो क्षेत्र है वो पर्यटन केंद्र के रूप में तब विकसित होगा जब वहाँ पर की जो जलवायु हो वो स्वास्थ्यप्रद जलवायु हो, वहाँ हमारे बॉडी के अनुकूल हो, हम ये कह सकते हैं बहुत अधिक ना गर्मी ना बहुत अधिक ठंडी पड़ती हो, स्वास्थ्यवर्धक जलवायु। दूसरी इसकी कंडीशन है वहाँ पर प्राकृतिक छटा या सौंदर्य जो है वो बहुत अच्छा हो, सुंदर प्राकृतिक छटा वहाँ पर मिलती हो। और तीसरा वहाँ पर मनोरंजन के पर्याप्त साधन जो हैं विकसित हो, तो ऐसे जो क्षेत्र हैं वो पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित होते हैं। तो बच्चों ये हो गया हमारे नगरों का कार्यात्मक वर्गीकरण। जिन नगरों को अलग-अलग क्षेत्र में विशेष कार्य में कोई विशेषीकरण प्राप्त है तो उस आधार पर हमने देखा कि हमारे सामने अलग-अलग, चाहे वो औद्योगिक नगर, खनन नगर, शैक्षिक नगर आदि की हमने बात की। अब हम देखते हैं, जब हम भारत में नगरीकरण की बात करते हैं तो भारत में नगरीकरण की शुरुआत कब हुई, कब इसमें वृद्धि हुई, कौन सा ऐसा समय था जो एक बीच का समय था जब नगरीकरण ना बहुत तेज़ी से बढ़ा, ना उसमें हम ये कहें कि उसके ऋणात्मक वृद्धि की जो दशा है वो उत्पन्न हुई। तो इस पे हम थोड़ा नज़र डाल लेते हैं। जब हमने जनसंख्या के विषय में बात की थी तो हमने देखा था कि हमारे भारत में 1881 से जो है पहली संपूर्ण जनगणना हुई और तब से लेकर आज तक जो हर हर 10 वर्ष के अंतराल में हमारे भारत में जनगणना का कार्य किया जाता है। तो इसी में हम देखते हैं कि 1881 में जब हम बात करें तो नगरीकरण का जो प्रतिशत था उस समय 9.3 था। उसके बाद 1931 में नगरीकरण का प्रतिशत जो है वो बढ़कर आपका लगभग 11.99 प्रतिशत हो गया। तो लगभग हम ये देखें कि इन 40 वर्ष को या 40 दशकों का जो अंतराल है उसमें नगरीकरण में केवल 2.69 प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो हम इसे मंद वृद्धि का काल कह सकते हैं या हम ये कह सकते हैं ये वो समय था जब नगरीकरण में बहुत अधिक विकास या वृद्धि की गति जो है वो नहीं देखी गई।
क्योंकि उस समय पे जो अलग-अलग प्रकार के नगर थे वो विकसित नहीं हुए थे, या हम ये कहें कि नगरों के प्रति उतना अधिक आकर्षण नहीं था। फिर हम आ, बात करते हैं 1961 या 1961 की, तो हम ये देखेंगे कि तब नगरीकरण का जो प्रतिशत था वो लगभग सत्रह दशमलव नौ सात प्रतिशत हो गया। तो 1931 से 1961 के बीच का जो समय है इसे हम नगरीकरण के मध्यम वृद्धि का समय कह सकते हैं, क्योंकि थोड़ी वृद्धि हुई, बहुत ज़्यादा विकास तो हम नहीं कह सकते, लेकिन थोड़ी वृद्धि हुई नगरीकरण में। फिर हम देखते हैं 1961 में जो 17.97 परसेंट था नगरीकरण का, वो 2011 या 2011 में बढ़कर 31.16 परसेंट जो है वो नगरीकरण का प्रतिशत जो है बढ़ गया। तो 1961 वो समय था, या हम ये कहें वह वर्ष था जिसे हम तीव्र नग, इसके बाद से जो है नगरीकरण की वृद्धि बहुत तेज़ी से हुई, या तीव्र नगरीकरण का युग हम इसे कह सकते हैं। और आज तक वर्तमान समय तक हम देख रहे हैं कि हम वापस इसमें पीछे नहीं गए, हम लगातार इस नगरीकरण के प्रतिशत में वृद्धि होती जा रही है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी हम लगातार विकास की ओर बढ़ रहे हैं। हमने ग्रामीण बस्तियों की विशेषताओं को अलग से देखा और नगरीय बस्तियों की विशेषताओं के बारे में भी हमने चर्चा की। अब हम दोनों में अंतर देख लेते हैं कि ग्रामीण और नगरीय बस्तियों में क्या अंतर है, क्योंकि ये बोर्ड परीक्षा के हिसाब से भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। पहला नंबर वन देखें हम, जो ग्रामीण बस्तियां होती हैं वहाँ का प्रमुख व्यवसाय प्राथमिक व्यवसाय होता है, जिसके अंतर्गत वे कृषि कार्य करते हैं, पशुपालन, आखेट या भोजन एकत्र करने का कार्य किया जाता है। साथ ही साथ लकड़ी काटना, वनोपज एकत्र करना और खनन जो है वो इनके अन्य व्यवसाय हैं। वहीं हम नगरीय बस्तियों में देखेंगे तो जो नगरीय क्षेत्र में निवास करते हैं उनका प्रमुख व्यवसाय निर्माण उद्योग, परिवहन, वाणिज्य एवं व्यापार और उच्च जो सेवाएं होती हैं या प्रशासन से संबंधित कार्य में भी लगे होते हैं। दूसरा इसका अंतर है, यहाँ प्राथमिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उत्पादन किया जाता है, जैसे भोजन के लिए अनाज उत्पादन करेंगे, कारखाने के लिए कच्चा माल जैसे आपका कपास हो गया, जूट, ऊन या रेशम आदि का ये उत्पादन करेंगे। लेकिन हम नगरीय बस्तियों में देखेंगे तो यहाँ पर निर्मित माल का उत्पादन होता है, जैसे वस्त्र, मशीनें, औजार आदि। और यहाँ लोग भी द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ चतुर्थ श्रेणी की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उत्पादन करते हैं।
गाँव में किसी भी प्रकार की कोई प्रशासनिक इकाई नहीं होती है और नगर में कोई ना कोई छोटी या बड़ी प्रशासनिक इकाई ज़रूर होती है। गाँव में परिवहन सुविधाएँ बहुत पिछड़ी हुई होती हैं और साथ ही साथ बहुत कम भी होती हैं और पुरानी होती हैं, जैसे कच्ची सड़क हो गई या बैलगाड़ी और ट्रैक्टर आदि। हालाँकि अभी इस क्षेत्र में बहुत सुधार हो चुका है, लेकिन अधिकतर हम देखेंगे कि जो आवृत्ति है वो हमें कच्ची सड़कों की अधिक मिलती है। और नगर में परिवहन सुविधाएँ सबसे अधिक होती हैं और साथ ही साथ विकसित अवस्था में होती हैं, जैसे पक्की सड़कें, रेल मार्ग, वायु या वायु यातायात आदि। गाँव में उच्च सेवाओं का लगभग अभाव होता है और ये सुविधाएँ अगर होती भी हैं तो अत्यंत प्रारंभिक अवस्था की सेवाएँ दी जाती हैं या सेवाएँ होती हैं। जैसे शिक्षा में अधिकतर हम देखेंगे उच्चतर माध्यमिक स्तर तक की शिक्षा प्राप्त होगी या हम स्वास्थ्य संबंधित सुविधा में देखेंगे तो यहाँ हॉस्पिटल जो होते हैं वो भी प्राथमिक स्तर तक के होते हैं। नगर में उच्च सेवाएँ अपेक्षाकृत अच्छे स्तर की सुलभ होती हैं। जैसे शिक्षा की हम बात करें तो वो डिग्री स्तर तक की शिक्षा उपलब्ध होगी और हॉस्पिटलिटी की हम बात करें तो हॉस्पिटल भी आपको उच्च स्तर के मिलेंगे और साथ ही साथ पुलिस व्यवस्था भी यहाँ पर हमें अच्छी देखने को मिलती है। फिर नेक्स्ट देखते हैं हम, गाँवों की जनसंख्या कम होती है। जैसे भारत में विशालतम गाँव की जो जनसंख्या है वो सोलह हजार है और सामान्य रूप से गाँव की जनसंख्या लगभग 300 से 700 के मध्य पाई जाती है। अधिक जनसंख्या से ही कोई गाँव नगर नहीं बन जाता, ये हमें पता है। और जहाँ तक कि यहाँ कोई निर्माण उद्योग या व्यापारिक केंद्र या बाजार की सुविधाओं की बात होगी तो ये हर तरह की जो सुविधाएँ हैं और उच्च सेवाएँ जो हैं ये सुविधाएँ यहाँ पर प्राप्त नहीं होती। नगरों की जनसंख्या गांवों की अपेक्षा बहुत अधिक होती है या जनसंख्या कुछ हजार से लेकर एक करोड़ से भी अधिक पाई जाती है। और ये अनुमान भी है कि शंघाई या चीन नगर की जो जनसंख्या है वो एक करोड़ से भी अधिक हो गई है। फिर ग्रामीण बस्तियाँ प्रकीर्ण एवं एकाकी होती हैं और नगरीय बस्तियाँ सघन बस्तियाँ होती हैं।